नमस्कार भाइयों और बहनों, junglee medicine में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम आपको जो वनस्पति का परिचय बताने वाले हैं उसके बारे में अधिकतर सभी लोग जानते हैं, जिसका नाम है चना। इसलिए इसकी पहचान बताने की भी आवश्यकता नहीं है। चना का उपयोग साग के रूप में किया जाता है। इसकी रोटी, सब्जी, नमकीन, मिठाई, पापड़ आदि अनगिनत चीज़ें बनाई जाती है। यह बहुत ही स्वादिष्ट होता है और अपने साथ कई औषधीय गुण रखता है। आज हम आपको इसके कुछ औषधीय प्रयोगों के बारे में बताएंगे जो आपके लिए बहुत ही लाभकारी है। यदि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखते हैं तो आज आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी मिलने वाली है। चलिए जानते हैं। चने का झाड़ इस प्रकार का होता है, आप देख लीजिए। यह दो प्रकार के होते हैं, एक काबुली चना और एक चना। तो ये चना है, काबुली चना इससे बड़ा होता है। हम जिसके औषधीय गुण बताने वाले हैं वह चना है, जिसको देसी चना भी कहा जाता है। इसके विभिन्न नाम हैं जो अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग नाम से जाना जाता है, जैसे कि चणक, चना, बूट, कन्नड़ में करले, बंगाली में छोला, पंजाबी में छोले और मलयालम में कतला आदि नामों से जाना पहचाना जाता है। इसके और भी काफ़ी सारे विभिन्न नाम हैं जिनकी जानकारी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां चेकआउट जरूर करें। और इसका वनस्पतिक नाम है साइरस एरिटिनस। दोस्तों, आप चने के बारे में क्या क्या जानते हैं, कमेंट बॉक्स में अपने विचार जरूर बताएं। चलिए अब जानते हैं इसके कुछ आयुर्वेदिक औषधीय गुण एवं फायदे। आयुर्वेदिक मतानुसार चना कसाय, मधुर, शीत, लघु, रुक्ष, वातकारक, बलकारक, रुचिकारक, ग्राही, कफ पित्त शामक, दीपन, त्रिदोष शामक, वर्णकारक तथा वर्णकारक होता है। यह ज्वार, कुष्ठ, प्रतिशाय, प्रमेह, मेद, श्रम तथा किलमनाशक होता है। काला चना शीत, मधुर, बलकारक, रसायन, श्वास, कास तथा पित्तातिसार शामक होता है। आइए अब जानते हैं इसके कुछ औषधीय प्रयोग जो बहुत ही लाभकारी है। वीडियो को ध्यानपूर्वक देखिएगा। खांसी रोगों के लिए रात में सोते हुए भुने हुए चने खाने के बाद ऊपर से गुनगुना गर्म दूध पीने से खांसी रोग में बहुत आराम मिलता है। इसके साथ आप एक प्रयोग और भी कर सकते हैं, जैसे रात में भुने हुए चने खाने के बाद थोड़ी मात्रा में गुड़ भी खा लें, जिससे आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। इसका एक और प्रयोग है मधुमेह यानी कि डायबिटीज़ के लिए। इसके पत्तों का चूर्ण बनाकर 2 से 5 ग्राम की मात्रा में खाने से बहुत लाभ मिलता है। इसके बाद अगला प्रयोग है इसके पत्तों को उबालकर पीसकर जोड़ों पर लगाने से जोड़ों के दर्द में काफ़ी आराम मिलता है। साथ में चने की रोटी बनाकर उसमें घी लगाकर खाने से भी काफ़ी आराम होता है। इसका अगला प्रयोग है सफ़ेद दाग के लिए। 2 ग्राम चने का चूर्ण, 1 ग्राम बाकुची चूर्ण और आधा ग्राम नींबू चूर्ण मिलाकर सेवन करने से सफ़ेद दाग में बहुत आराम मिलता है। इसका अगला प्रयोग है चेहरे की सुंदरता के लिए। चने का उपटन बनाकर लगाने से चेहरे पर सुंदरता आती है एवं कील मुहासे दूर हो जाते हैं। अगला प्रयोग है शक्तिवर्धक के लिए।
अगला प्रयोग है शक्तिवर्धक के लिए एवं शरीर का वजन बढ़ाने के लिए। शाम को कुछ मात्रा चने की लेकर पानी में गला दें और उनको सुबह खाने से बल वीर्य बढ़ता है, शारीरिक शक्ति बढ़ती है और वजन भी बढ़ता है एवं शरीर की उष्णता कम होती है। या फिर आप भुने हुए चने के साथ गुड़ और बादाम मिलाकर खाते हैं तब भी आपका बल वीर्य बढ़ता है एवं शरीर में शक्ति आती है। बहुत ही पौष्टिक पदार्थ है, आप इसको सेवन करके अपनी शारीरिक एवं मानसिक शक्ति को बढ़ा सकते हैं। बाकी आप हमें कमेंट करके बताएं कि चने के और क्या क्या फायदे हैं। आशा करते हैं कि आज की जानकारी आपके लिए लाभकारी रही होगी। इस वीडियो को लाइक करें और सभी मित्रों के साथ शेयर जरूर करें। यदि आपने अभी तक हमारे YouTube channel junglee medicine को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी जरूर दबाएं ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन टाइम पर मिल सकें और आप हमारी वीडियो को सबसे पहले देख पाएँ। हमारे चैनल पर बहुत ही काम की वीडियो आती हैं जिनका देखना आपके लिए लाभकारी है। चलते हैं, आपको फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। नमस्कार।